जिस वेपार को अपने करा उस वेपार में आपको फल नहीं मिला फिर आपने वेपार चेंज करा फिर बदल कर देखा फिर उस वेपार को करकर देखा उसमें फल नहीं मिला फिर आपने बापिस वेपार को बदलने का विचार किया तो हमारा निवेदन रहेगा उस वेपार को बदलने से पहले एक काम जरूर कर देखे शिव विद्धेश्वर सहीता का ये भाव बड़ा सुन्दर है महाराज आप वेपार पर वेपार बदल कर देख लिए धन भी हमारा कहीं डूब गया आ नहीं रहा है तो प्रयास करना तीन इस्थान पर चड़ाई गई बेलपत्र हमें सुक्ता नुभाव करा देखे बहुत ध्यान लगई ये तहला अशुक सुन्दरी की जगा अब ये बेलपत्र जब भी आप चड़ाएंगे तो रवीवार की अगर प्रदोश पढ़ जा कौनसे दिन रवीवार की प्रदोश के दिन ये प्रयोग अवश्य करकर देखे जादा बार नहीं करना है किवल एक ही बार करना बाबा उस स्वयम किर्पा करेगा एक बेलपत्र अशुक सुन्दरी वली जगा अब उसको अशुक सुन्दरी की जगा पर भी चड़ाने का तरीका क्या है ये शिवलिंग है ये जलाधारी है ये जल बहता है बीच में जो मोटी सी लाइन है वो अशुक सुन्दरी का इस्थान ये जो भाग है शडानंद कार्ती के गणे जी और कार्ती के जी का है जलाधारी मतल्म माता पार्वती जी का हस्त कमाल शिवलिंग मतलब भगवान शंकर का सुरू उपर से जो बुंदबुंद प्हानी इसकपर गिरता है वो शंकर भगवान की पांच लड़कियां जया विशहरा शामलीबारी दवतली और देव शिवजी की पांच लड़कियां ऊपर एक लड़की शंकर भगवान की छटे नंबर की अशोक सुन्दरी उनके चरणारविंद के पास उनके गणेश शडानन्द कार्तिके के मद्धि में जब हम बेलपत्र चड़ाएंगे तो उस बेलपत्र को चड़ाते समय आपकी जो बेलपत्र की डंडी है वो बेलपत्र रविवार प्रदोश के दिन का यह उपाए यह बेलपत्र की डंडी है इस डंडी का भाग शिवलिंग की ओर होना चाहिए यह जो डंडी है इसका भाग अ जब हम समर्पीत करेंगे तो जलाधारी का जया विशहरा शामरीबारी दवुतली देव मान लो जलाधारी ऊपर नहीं है शंकर जी के तो उसका इस्मर्ण करकर पाचो कन्याओं का नाम लेकर जया विशहरा शामरीबारी दवुतली देव इनका इस्मर्ण करकर शंकर भगवान के शिवलिंग पर बेलपत्र रखेंगे बेलपत्र कहां रखना है आप अगर यहां बेठे हो तो आपके विप्रीत में डंडी का मुख होना चाहिए यह बेलपत्र की जो डंडी है इसका मुख आपके विप्रीत में हो आप यहां बेठे हो तो डंडी का मुख इदर होगा आपके ठीक विपरीत की ओर डंडी का मुख हो ये दो जगा बेलपत्र समर्पित करने के बाद तरतीय बेलपत्र शिवलिंग की जो जलाधारी है जहाँ पर भगवान संकर का शिवलिंग रखा है वहाँ इसपर्ष कराकर केवल छुवाना है इसपर्ष कराकर बेलपत्री के पेड़ के नीचे ही कोई कंकर हो कोई शंकर हो या कोई मिट्टी का डेला हो नी हो तो वहीं मिट्टी को थोड़ी सी मुची करकर एक बेलपत्र बेट कर इस बेलपत्री की डंडी जड़की और मतलब जो बिरच्छ होता है उस और इस डंडी का मुख होना चाहिए ये तीन रविवार के परदोश के दिन शंकर भगवान पर चड़ाई गई बेलपत्र से हमारा गया हुआ धन भी उनहां आने का रहता है और हमारा जो बेपार बार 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 बंद हो रहा है शिव की कृपा स से एक बार चलू तो चलू होई ही जाता है सितंबर महिने में रविवार प्रदोश पढ़ रहा है रविवार प्रदोश का यह बहुत ही अच्चुक उपाय है अगर यह वीडियो आपको पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करिएगा शेयर करिएगा मेरे चैनल में को सबस्क्राइब करिएगा